पंजाब के मोगा जिले के कुछ हिस्सों में बीते दिनों हुई ओलावृष्टि के कारण मूंग और मक्के की फसल खराब होने से किसानों की परेशानी बढ़ गई है। वहीं किसानों ने बताया कि दो तीन दिन पहले जो भारी बरसात और ओलावृष्टि हुई थी, उसके कारण जिले के दो गांवों महेश्वरी संधुआ और खुकराड़ा में करीब 150 एकड़ मूंग और मक्के की फसल बर्बाद हुई है और जिससे किसानों को भारी नुकसान हुआ है। वहीं किसानों ने मोगा की एमएलए डॉक्टर अमनदीप कौर अरोरा से फरियाद की है कि वो सरकार से बात करें और उनके नुकसान की भरपाई कराएं।